नमस्कार दोस्तों, Pioneer Infotech यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। ये हमारे DCA COURSE का ट्यूटोरियल नंबर 24 है। पिछला वीडियो में मैंने MS WORD में फॉन्ट कलर तक बताया था और इस वीडियो में चलिए हम लोग आगे सीखते हैं। तो मैं फिर से स्टार्ट करूँगा एम एस ऑफिस वर्ड। तो मैं टाइप करता हूँ, यानी keyboard का विंडोज आर प्रेस करता हूँ और इसमें टाइप कर दूँगा बिन वर्ड और इंटर बटन प्रेस कर दूँगा। तो देखिए यहाँ पर जो है मेरा M S office Word open हो रहा है। तो ये मेरा M S office Word open हो गया। तो चलिए आइए इसमें हम लोग देखते हैं। ये मेरा पैराग्राफ ग्रुप है। इसमें हम लोग पहले कुछ टाइप कर लेते हैं। अगर हम चाहते हैं कि मतलब ऑटोमेटिक कुछ टाइप हो जाए तो उसके लिए कुछ हम लोग को टाइप करना पड़ेगा। तो इसके लिए टाइप करेंगे equal to R A N D sorry N D और ओपन ब्रैकेट दूंगा मैं, क्लोज ब्रैकेट दूंगा और इंटर कर दूंगा। देखिए यहाँ पर जो है मेरा कुछ टेक्स्ट लिखा हुआ आ गया। अब हम लोग देखते हैं सबसे फर्स्ट में जो है ये मेरा पैराग्राफ ग्रुप में कौन सा ऑप्शन है, ये मेरा बुलेट है। तो बुलेट का काम होता है कि कुछ भी मेन मेन पॉइंट में बुलेट हम लोग लगाते हैं। जैसे बुक में भी आप देखते होंगे मेन मेन जो मतलब जहाँ पर कुछ इम्पोर्टेंट क्वेश्चन हो चाहे कुछ और इम्पोर्टेंट मतलब स्टोरी दिया हुआ रहता है तो उसमें हम लोग देखते हैं कि बुलेट लगा हुआ रहता है। तो बुलेट कैसे लगाएंगे, सबसे पहले उसके लिए सेलेक्ट करेंगे। तो देखिए मैं यहाँ पर सिलेक्ट कर लिया पूरा, या फिर कंट्रोल प्लस ए भी कर सकते हैं तो ऑल सेलेक्ट हो जाएगा। उसके बाद हम लोग आएंगे बुलेट पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ देखिए बुलेट कैसा आपको लगाना है, बहुत सारा बुलेट का यहाँ पर डिजाइनिंग है। देखिए जैसे मैं प्रेस करता हूँ तो वो बुलेट यहाँ पर शो करता है। अगर हमें दूसरा बुलेट लगाना है तो फिर से मैं बुलेट में जाऊँगा। देखिए इस पर मैं क्लिक करता हूँ तो देखिए यहाँ पर मेन मेन बुलेट यहाँ पर लग गया सभी पैराग्राफ में। तो ये हमारा हो गया बुलेट। अगर बुलेट हमें हटाना है तो नन पर मैं क्लिक कर दूंगा। तो नन क्लिक करने के बाद बुलेट मेरा हट गया। अब देखिए यहाँ पर हमें नंबर में शो करना है तो यहाँ पर इस पर क्लिक करूँगा नंबरिंग पर। अब इसमें देखिए वन टू शो कर रहा है, रोमन नंबर में यहाँ पर ये सब जो है मेरा शो कर रहा है। ठीक है, तो आपको जैसा भी नंबरिंग लगाना है तो आप यहाँ पर लगा सकते हैं। ए बी सी डी में अगर अल्फ़ाबेट नंबर लगाना है तो वो भी लगा सकते हैं आप, अल्फ़ाबेट में शो कर रहा है तो। जैसे हमें अल्फ़ाबेट में ही लगाना है तो देखिए इस पर क्लिक करूँगा तो ये मेरा अल्फ़ाबेट में यहाँ पर लग गया। फिर से हमें इसे भी हटाना है तो सेलेक्ट करूँगा और नन पर क्लिक कर दूँगा। देखिए ये मेरा यहाँ पर से भी नंबरिंग बुलेट हट गया। उसके बाद यहाँ देखिए क्या शो कर रहा है, यहाँ पर है मल्टी लेवल लिस्ट, देखिए ये मेरा मल्टी लेवल लिस्ट है, इस पर मैं क्लिक करता हूँ तो ऐसा शो करेगा। इसमें भी बहुत सारा फॉर्मेट शो कर रहा है। देखिए ऐसा चाहते हैं तो ऐसा पॉइंट में लग गया मेरा। फिर मैं इसमें भी हटाना चाहता हूँ तो नन पर क्लिक कर दूँगा तो ये मेरा हट गया। अब देखते हैं उसके बाद कौन सा ऑप्शन है। यह है डिक्रीज इंडेंट, यानी मैं चाहता हूँ कि इसमें जो है मेरा टाइपिंग जो है यहाँ से लेकर और यहाँ तक हो। तो देखिए मैं इसे अभी देखिए क्लिक कर रहा हूँ तो कुछ नहीं हो रहा है, क्योंकि ये मेरा जो है डिक्रीज इंडेंट है, यानी घटाने के लिए है, ठीक है। इस पर मैं क्लिक करता हूँ पहले, देखिए क्या लिखा, इंक्रीज, देखिए बढ़ रहा है, इंक्रीज यानी मेरा इस साइड से हटकर इस साइड आ गया, इंक्रीज हो रहा है। जो भी कुछ टाइप करेंगे तो इतना ही दूरी में होगा मेरा, यहाँ से लेकर और यहाँ तक। अब मैं इसे अगर डिक्रीज करता हूँ तो देखिए फिर से ये घट रहा है। तो डिक्रीज मीन्स होता है घटाना और इंक्रीज मीन्स बढ़ाना होता है, ठीक है। अब ये जो मेरा है ये है शॉर्ट। शॉर्ट में क्या होता है कि जैसे एग्जाम वगैरह में देखते हैं, फॉर्म वगैरह भरते हैं तो अल्फ़ाबेट वहाँ पर होता है और अल्फ़ाबेट शॉर्ट करके एक लाइन से सभी को रोल नंबर रोल कोड मिल जाता है। तो इस तरह से हम लोग टाइप कुछ पहले कर लेते हैं, ठीक है। तो कुछ हम लोग आइए टाइप करते हैं पहले। तो ये मैंने टाइप कर लिया। अब मैं इसे सेलेक्ट करता हूँ, माउस से भी कर सकते हैं आप या keyboard से कंट्रोल और ए प्रेस करेंगे तो ये मेरा ऑल सेलेक्ट हो गया। अब उसके बाद यहाँ पर शॉर्ट पर क्लिक करेंगे तो देखिए ये मेरा डायलॉग बॉक्स आ गया, शॉर्ट टेक्स्ट। इसमें हम लोग देखिए यहाँ पर डिसेंडिंग लिखा हुआ है, ठीक है। डिसेंडिंग पर क्लिक करके असेंडिंग पर मैं क्लिक कर देता हूँ। तो जैसे ही मैं असेंडिंग पर क्लिक करूँगा और ओके करूँगा तो देखिए यहाँ पर जो है फर्स्ट में ए से जो मेरा नाम था वो ऊपर आ गया, उसके बाद जी से है, एच से है, एम से है, ठीक है, और उसके बाद आर से है। तो ये मेरा अल्फ़ाबेटिकल शो कर रहा है, मतलब जैसे जैसे नाम अल्फ़ाबेट में आएगा वैसे वैसे यहाँ पर शो करेगा। अब हम लोग फिर से शॉर्ट में जाते हैं और डिक्रीज करते हैं, तो डिक्रीज में इसका अपोजिट हो जाएगा, यानी पहले आर से नाम आएगा, फिर एम से, एच से, जी से और ए से आएगा। देखिए मैं डिक्रीज पर क्लिक करके और ओके करता हूँ तो देखिए अपोजिट इसका हो गया। तो ये मेरा शॉर्ट का काम है। अब देखिए ये जो मेरा उसके आगे है option show hide, show hide का काम है कहाँ पर इंटर किया हुआ है, जहाँ जहाँ इंटर किया हुआ रहेगा वो शो करेगा। देखिए ये मेरा यहाँ इंटर किया हुआ है तो शो कर रहा है। इससे हम लोग जान सकते हैं कि इंटर कहाँ कहाँ पर किया हुआ है। फिर से मैं अगेन इस पर क्लिक करता हूँ तो वो जो मेरा साइन आ रहा था वो हट गया। उसके बाद ये मेरा अलाइनमेंट यानी लेफ़्ट अलाइनमेंट है, ठीक है। तो मैं पहले कुछ टाइप कर लेता हूँ, इससे मैं डिलीट करता हूँ, कंट्रोल ए करके और इससे मैं डिलीट कर दिया keyboard का डिलीट बटन से। तो कुछ पहले इसमें मैं टाइप कर लेता हूँ। तो देखिए कुछ मैं टाइप यहाँ पर ऑटोमेटिक जो मैंने बताया था equal to random open bracket close bracket करके इंटर कर देंगे तो ये मेरा लिखा हुआ आ जाएगा। फिर से मैं अब कंट्रोल ए करता हूँ तो ये मेरा ऑल सेलेक्ट हो गया। अब हम लोग आते हैं अलाइनमेंट में, लेफ्ट तो ऑलरेडी मेरा ये लेफ्ट है, सेंटर में मैं क्लिक करता हूँ, देखिए यहाँ पर सेंटर अलाइनमेंट है, तो सेंटर में मेरा यहाँ पर देखिए सेंटर शो कर रहा है सेंटर अलाइनमेंट में। अब ये जो है मेरा राइट है, है ना, तो राइट में राइट में चला गया। उसके बाद है जस्टिफाई। जस्टिफाई में क्या होता है कि दोनों ओर बराबर हो जाता है, जो कि मैं WORDPAD में भी बता चुका हूँ। देखिए दोनों साइड बराबर हो गया, तो ये मेरा अलाइनमेंट का काम होता है। कौन सा ऑप्शन है, लाइन स्पेसिंग। लाइन स्पेसिंग से क्या होता है कि दो लाइन के बीच का जो दूरी है वो हम लोग बढ़ा सकते हैं और घटा सकते हैं। उसके लिए हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले कंट्रोल प्लस ए करेंगे तो ये मेरा क्या हो गया, ऑल सेलेक्ट हो गया। उसके बाद देखिए जाएंगे लाइन स्पेसिंग में, देखिए कोई वैल्यू पर हम लोग प्रेस करेंगे, देखिए दो लाइन का बीच का जो दूरी है वो बढ़ गया। अगर मैं घटाना चाहता हूँ लाइन का स्पेस तो देखिए इस पर मैं क्लिक करूँगा तो ये लाइन का स्पेस जो है वो घट गया। अब हम लोग आते हैं, ये सब यहाँ पर लाइन स्पेसिंग है, यहाँ से भी हम लोग लाइन का दो लाइन का स्पेसिंग जो है वो दूरी घटा सकते हैं और बढ़ा सकते हैं। देखिए यहाँ पर जैसे यहाँ पर बी फोर, तो बी फोर में जितना भी वैल्यू आपको देना है तो यहाँ से आप देखकर ओके कीजिएगा तो उसका वैल्यू बढ़ जाएगा, या घटाएंगे तो घट जाएगा। जैसे देखिए मैं यहाँ पर कर देता हूँ फाइव और ओके करेंगे, देखिए तो देखिए यहाँ पर ऊपर में आप देखे होंगे लाइन का जो दूरी है वो नीचे आ गया। अब मैं कंट्रोल जेड करता हूँ, देखिए तो ऊपर चला गया। उसी तरह से फिर से मैं इसमें आऊँगा, लाइन स्पेसिंग में आऊँगा। उसी तरह से अगर आफ्टर में करना है, दूरी बढ़ाना है घटाना है तो हम लोग कर सकते हैं। यहाँ पर अगर हमें टेन करना है तो देखिए टेन करके और ओके मैं करता हूँ तो स्क्रीन पर आप देखेंगे, देखिए यहाँ पर जो दूरी था वो स्पेस बढ़ गया। देखिए मैं फिर से करता हूँ कंट्रोल जेड तो देखिए कुछ घटा। अब उसके बाद देखिए फिर से मैं आता हूँ लाइन स्पेसिंग में और यहाँ पर जो आप देख रहे हैं लाइन स्पेसिंग, यहाँ से भी हम लोग बढ़ा सकते हैं घटा सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पर कर देता हूँ मल्टीपल में, यहाँ से मल्टीपल कर सकते हैं या कोई वैल्यू आप सेलेक्ट करते हैं। 1.5 पर मैं क्लिक करता हूँ, ओके करता हूँ, तो देखिए यहाँ पर स्पेसिंग जो है वो बढ़ गया। फिर से मैं लाइन स्पेसिंग में जाता हूँ और यहाँ पर सिंगल पर क्लिक करता हूँ, ओके मैं करता हूँ, देखिए तो स्पेस घट गया। तो इस तरह से हम लोग लाइन स्पेसिंग पर यूज कर सकते हैं यहाँ से भी। अब उसके बाद देखते हैं कौन सा ऑप्शन है। तो यहाँ पर जो है मेरा शेडिंग है। तो इससे क्या होता है कि एक लाइन में अगर हमें यहाँ पर देखिए एक लाइन में शेडिंग करना है तो यहाँ पर कर्सर रखेंगे और शेडो पर क्लिक करेंगे तो देखिए कोई भी कलर में हम लोग एक पैराग्राफ ले सकते हैं। अगर हमें पूरा में करना है तो पूरा में सेलेक्ट कर लेंगे तो पूरा में ये मेरा कलर सेलेक्ट हो जाएगा। देखिए ये मेरा एक फॉर्मेट से दो फॉर्मेट तीन फॉर्मेट भी सिलेक्ट किए तो तीन में हो गया। अगर मैं चाहता हूँ इसको हटाने के लिए तो सिलेक्ट कर लूँगा, उसके बाद फिर इसमें आकर नो कलर पर क्लिक करेंगे। अगर आप चाहते हैं सिर्फ एक लाइन को शेडिंग करने के लिए तो देखिए यहाँ पर सिलेक्ट कर लिए और इसमें कोई भी कलर से चाहते हैं हम लोग तो उसको शेडो कर सकते हैं। देखिए एक लाइन में सिर्फ हो गया। अगर हमें हटाना है एक लाइन से तो सिलेक्ट कर लेंगे और इस पर ही क्लिक करके नो कलर पर क्लिक करेंगे तो वो हट जाएगा। उसके बाद देखते हैं कौन सा कलर है, सॉरी उसके बाद देखते हैं कौन सा ऑप्शन है। तो ये है मेरा बॉर्डर है, मेरा ये बॉर्डर देने के लिए हो गया, बॉटम बॉर्डर इसका नाम है। तो देखिए इसमें क्या करेंगे, मान लीजिए हमें यहाँ से बॉर्डर देना है, इसमें सिर्फ देना है, तो इसको मैं जितना सिलेक्ट करूँगा उतना ही में आएगा। तो इस पर मैं सिलेक्ट करूँगा, उसके बाद बॉटम बॉर्डर में जाऊँगा और यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है बॉटम बॉर्डर, तो देखिए सभी में आ गया ये मेरा, क्योंकि सभी में सिलेक्ट है। अगर हम चाहते हैं सिर्फ एक में देने के लिए तो इसको पहले मैं क्या करूँगा, नो पर क्लिक करूँगा और सिर्फ चाहता हूँ देखिए यहाँ पर जैसे बॉटम बॉर्डर देना चाहता हूँ तो यहाँ क्लिक करूँगा, उसके बाद फिर से मैं बॉटम बॉर्डर पर क्लिक करूँगा। देखिए तो एक में सिर्फ मेरा यहाँ पर शो कर रहा है। उसके बाद इसी पर अगेन मैं क्लिक करूँगा, अब मैं चाहता हूँ टॉप में, तो टॉप में लग गया मेरा बॉर्डर। उसके बाद मैं चाहता हूँ लेफ़्ट में, तो लेफ़्ट में लग गया। उसके बाद चाहता हूँ राइट में, तो राइट में लग जाएगा। अब जो है इस पर प्रेस करूँगा फिर से और नो बॉर्डर पर क्लिक करूँगा तो यहाँ से हट जाएगा। अब मैं चाहता हूँ कि जो मेरा लिखा हुआ है पैराग्राफ सही पैराग्राफ में लग जाए, तो मैं सभी को सिलेक्ट कर लूँगा, यानी कंट्रोल प्लस ए प्रेस कर लूँगा, तो ये मेरा ऑल सेलेक्ट हो गया। अब इसमें फिर यहाँ से जाएंगे हम लोग बॉर्डर एंड शेडिंग में जाएंगे, ठीक है। इसमें देखिए यहाँ से लाइन जो भी आपको लेना है ले सकते हैं, यहाँ से जो भी लाइन लेना है ले सकते हैं, या फिर यहाँ से भी आप कलर जो भी लेना है वो सिलेक्ट कर सकते हैं। कलर के लिए यहाँ से भी आप लाइन चेंज कर सकते हैं, ठीक है। तो ये मेरा जो है ओके करेंगे इसको। देखिए तो यहाँ पर मेरा बॉर्डर लग गया। अगर हमें फिर से बॉर्डर हटाना है, फिर से बॉर्डर हटाना है तो अगेन इस पर क्लिक करूँगा, बॉर्डर एंड शेडिंग में शेडिंग में जाऊँगा और यहाँ पर जो है नन पर क्लिक कर दूँगा। तो देखिए यहाँ पर नन पर क्लिक करके ओके करेंगे तो बॉर्डर मेरा हट गया। इसी तरह से मैं चाहता हूँ कि पेज में बॉर्डर लगाने के लिए, तो अगेन इस पर क्लिक करेंगे और बॉर्डर एंड शेडिंग में जाएंगे और यहाँ पर जो है पेज बॉर्डर पर क्लिक करेंगे। जैसा भी आपको बॉर्डर लगाना है तो यहाँ से भी सिलेक्ट करके बॉर्डर लगा सकते हैं, या फिर आप डिजाइनिंग में लगाना चाहते हैं बॉर्डर तो यहाँ से भी कोई बॉर्डर सेलेक्ट कर लेंगे और ओके पर प्रेस करेंगे। तो देखिए ये मेरा पेज में बॉर्डर लग गया। एक पेज में लगाएंगे तो सभी पेज में यहाँ पर मेरा ये बॉर्डर लग जाएगा। फिर से हमें इससे अगर हटाना है तो क्या करेंगे, इस पर क्लिक करेंगे, बॉर्डर एंड सेटिंग में जाएंगे और नन पर क्लिक कर देंगे, तो सॉरी पेज बॉर्डर में जाएंगे और नन पर क्लिक कर देंगे और ओके कर देंगे। तो क्या होगा, ये मेरा पेज से बॉर्डर हट जाएगा। मैं आशा करता हूँ कि आप सभी को अच्छा से समझ में आ रहा होगा। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय, धन्यवाद।